अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Whoopin Cough Syrup के बारे में। अब इस कफ सिरप के फ़ायदे क्या हैं, कैसे लेना है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करें तो दो सौ पच्चीस रुपये में ये आपको दो सौ एम एल सिरप मिलता है। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है Sandu कंपनी का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, काफ़ी पुरानी कंपनी है ये। अब भाई इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए कोई भी जो आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये जो है एक आयुर्वेदिक दवाई है। या फिर आप इसको डिस्काउंट के साथ ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे वो भी डिस्काउंट के साथ मंगा सकते हो। अब देखिए ये जो सिरप है ना हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है और कोई भी हार्मफुल केमिकल इसमें यूज़ नहीं होता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब भाई इंग्रेडिएंट के बारे में बात करें इसमें क्या क्या है, तो इसमें द्रक्षा है, यष्टि मधु है, अंजीर है, वसा है, कंटकारी है। तो इस प्रकार से इंग्रेडिएंट है जो कि काफ़ी अच्छे होते हैं। अब फ़ायदे के बारे में बात करें तो देखिए नाम से समझ में आ रहा होगा आप, आपको Whoopin Cough Syrup. तो ये कफ सिरप है। अब देखिए खांसी जो होती है ना, वो किसी भी प्रकार की खांसी हो, एक तो सूखी खांसी होती है, एक गीली खांसी होती है, तो ये दोनों ही खांसी में जो है ये कफ सिरप असरदार होता है। इसके अलावा जैसे कि आपको चेस्ट में कंजेशन लगता है, कफ रहता है, तो उसमें फ़ायदा करती है। लंग्स में इन्फेक्शन है, इन्फ्लामेशन है, तो उसमें ये Whoopin Cough Syrup फ़ायदा करेगा आपको। इसके अलावा खांसी के कारण आपने देखा होगा गला ख़राब हो जाता है, उसमें फ़ायदा करेगा। सर्दी खांसी जुकाम में फ़ायदा करेगा ये। कोई एलर्जी है उसमें फ़ायदा करेगा। अब देखिए अगर आपको जैसे कि कंजेशन होता है चेस्ट में, तो सांस लेने में तकलीफ़ होती है, तो उसमें फ़ायदा करेगा। आपकी जो सांस की नली है उसको खोलने में मदद करता है कफ सिरप। आपको Asthma है, दमा की बीमारी है, उसमें भी ले सकते हैं। इसके अलावा आपका जो है गला बैठ गया है, आवाज़ जो है, आवाज़ में देखा होगा आपने भारीपन आ जाता है, अब खांसते खांसते आपका गला ख़राब हो जाता है, गला छिल जाता है, ऐसा लगता है कि भाई अंदर से गला छिल गया है। कहीं कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ भी खाते हैं, थोड़ा सा भी या तो मिर्च मसाला वाला भी खाते हैं, तो गले में चुभन सी महसूस होती है, गला दुखता है, तो उसमें इसको ले सकते हो, ये Whoopin Cough Syrup उसमें फ़ायदा करता है। तो ये इसके जो मेन फ़ायदे थे उसके बारे में बता दिया है। अगर जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा खांसी चल रही है और बहुत सारे कफ सिरप आपने यूज़ कर लिए हैं, तो एक बार इसको भी यूज़ करके देख सकते हैं, आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलेगा। अब डोज़ के बारे में बात करें कैसे लेना होता है, तो देखिए दो चम्मच आप जो है सुबह शाम दो बार लीजिए। इसके अलावा देखिए अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसको तीन बार भी ले सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा नहीं तो दो बार इसको लेकर देखिए। इसके अलावा जो बच्चे होते हैं ना, बच्चों को जो है आधे चम्मच से लेके एक चम्मच तक देना होता है एक दिन में दो बार।
अब देखिए जो बच्चे ज़्यादा छोटे हैं, मान लीजिए मान लीजिए छः महीने तक के बच्चे हैं, तो उनको 20 ड्रॉप देना होता है और इसको भी दो टाइम देना होता है। तो इस प्रकार से इसके डोज होते हैं, मेल फीमेल बच्चे प्रेगनेंसी में सभी इसको ले सकते हैं। अब कब तक लेना है तो ये तो डिपेंड करेगा आपको मतलब कितनी खांसी है, तो पंद्रह दिन तक आप इसको लेकर ज़रूर देख सकते हो। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए इसका कुछ भी ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ में इशू लगता है तो आप जो है इस Whoopin Cough Syrup को लेना बंद कर सकते हैं या फिर चाहें तो डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब इधर बात करते हैं कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं। तो देखिए कोई भी मेडिसिन बंद करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो एलोपैथिक में हो, होम्योपैथिक में हो, आयुर्वेदिक में हो या फिर कोई यूनानी दवाई ले रहे हो, तो सभी मेडिसिन इसके साथ ले सकते हैं। अब भाई बात करें जैसे कि कोई एलोपैथी वाला आप कफ सिरप ले रहे हैं तो उसको ले सकते हैं या नहीं, तो देखिए उसको भी ले सकते हैं। अब ऐसा कर सकते हैं कि जो है एक टाइम उसको ले लिया, बाकी के दो टाइम इसको ले लिया, थोड़ा सा टाइम का डिफरेंस रखें, सुबह उसको ले लिया तो दोपहर में इसको ले लिया, इस प्रकार से आप करके देख सकते हैं। बाकी अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिल जाएगा तो ये भी डिपेंड करेगा कि आपको कितनी प्रॉब्लम है। तो इसको जो है आप पंद्रह दिन ज़रूर लेकर देखिए, सात से पंद्रह दिन में आपको ज़रूर इसका फ़ायदा जो है देखने को मिल जाएगा या तो अच्छा खासा फ़ायदा मिल जाएगा। अब इधर भाई मैं कुछ एडवाइस दूंगा अगर आप ये Whoopin Cough Syrup लेते हो तो, जैसे कि alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, गुटखा, पान मसाला, तम्बाकू, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करें। ये सब हेल्थ के लिए, खांसी के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें और इसके अलावा थोड़ा सा पानी ज़्यादा पीजिए और एक्सरसाइज वगैरह करते रहिए, तो इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम भी अच्छा रहता है। तो ये मेरे आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इसको लीजिए तो आपको जल्दी और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.